अध्याय तीन, श्लोक पैंतीस, Bhagavad Gita. श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः, परधर्मात् स्व अनुष्ठितात् स्वधर्मे निधनं श्रेयः, परधर्मो भयावहः। अनुवाद। अच्छे प्रकार से अनुष्ठित परधर्म की अपेक्षा गुण रहित स्वधर्म का पालन श्रेयस्कर है। स्वधर्म में मरना कल्याणकारी है, किंतु परधर्म भय को देने वाला है। व्याख्या। धर्म शब्द संस्कृत के मूल शब्द ध्रुव से बना है, जिसका अर्थ है धारण करना, बनाए रखना या संरक्षित करना। प्राचीन वैदिक ग्रंथों के अनुसार धर्म सृष्टि के उस नियम को संदर्भित करता है जिसके द्वारा अराजक से व्यवस्थित सृष्टि का निर्माण किया गया था। धर्म एक महत्वपूर्ण हिंदू, बौद्धिक तथा यौगिक धारणा है। बौद्ध धर्म के तीन रत्नों में से एक बुद्ध तथा संघ के अलावा धर्म भी है। इन तीनों तक पहुँचने या स्वयं को समर्पित करने से व्यक्ति सभी कष्टों से मुक्त हो जाता है तथा इस यात्रा का आरंभ वह बुद्धम शरणम गच्छामि मंत्र के शरण में आकर करता है। हिंदू धर्म में धर्म, अर्थ, काम तथा मोक्ष के साथ चार मुख्य दार्शनिक सिद्धांतों में से एक है। एक योगी का प्राथमिक अन्वेषण अपने धर्म की खोज करना, उसका ज्ञान होना तथा उसका पालन करना है। धर्म का सार है उचित समय पर उचित कार्य करना। वैदिक संस्कृति के अनुसार परंपरागत रूप से कर्मों के आधार पर एक जीव आत्मा का जन्म किसी विशेष जाति में होता है, उनके पिछले जन्मों के कर्मों के पुरस्कार अथवा दंड के रूप में। इसलिए व्यक्ति का स्वधर्म पूर्व निर्धारित माना जाता है तथा जीवन में अपने गंतव्य तक पहुँचने के लिए वेदों द्वारा निर्धारित कर्मों का पालन करना चाहिए। जैसे जैसे हमारे जीवन में संदर्भ बदलते हैं तथा जैसे जैसे हम आध्यात्मिक मार्ग पर आगे बढ़ते रहते हैं, वैसे ये स्वधर्म बदल सकते हैं। भगवत गीता के अध्याय एक में हमने देखा कि कैसे अर्जुन कुरुक्षेत्र के युद्ध में अपनों के रक्त से रंजित रणभूमि को देखने के बजाय क्षत्रिय योद्धा की तरह युद्ध लड़ना छोड़ अपने समस्त शस्त्र अस्त्र त्याग भिक्षु बनने को तैयार थे। अर्जुन को अपने स्वधर्म का पालन करने को कह योगेश्वर श्री कृष्ण उसे अपने क्षत्रिय धर्म का निर्वाह करने को कह रहे थे, ना कि किसी और की देखा देखी परधर्म का निर्वाह करने को, क्योंकि परधर्म का निर्वाह हमारी प्रकृति के विरुद्ध खड़ा होगा। वो हमारी इंद्रियों, मन तथा बुद्धि में असमंजस्य पैदा करेगा और हमारे व्यक्तिगत चेतना के लिए हानिकारक भी होगा।
तथा आध्यात्मिक पथ पर हमारी प्रगति बाधित हो जाएगी। यह श्लोक आध्यात्मिक साधकों के लिए श्री कृष्ण का निर्देश भी है कि यदि उन्हें अपनी साधना के बीच कभी भी ऐसा लगे कि उनकी साधना व्यर्थ है तो संदेह के एक क्षण में साधक को आध्यात्मिक साधना के मार्ग में दृढ़ रहना चाहिए, ना कि इस मार्ग को त्याग देना चाहिए। यदि बिना अपने गंतव्य तक पहुँचे आध्यात्मिक साधक की मृत्यु भी हो जाती है, तब भी उसकी आध्यात्मिक साधना व्यर्थ नहीं जाती है। उसकी जीव आत्मा अपने गंतव्य तक पहुँचने के लिए पुनः मानव शरीर धारण करती है तथा पुनः उसी स्थान से वह आध्यात्मिक साधना शुरू करती है, जहाँ पर पिछले जन्म में उसकी मृत्यु के समय वह छूट गई थी।